बोलिए सदगुरु देव की जय। हमारी प्रातःकालीन सभा में इन दिनों बीजक पर जो चर्चा होती है, आज का प्रसंग है बीजक के रमैनी प्रकरण का अट्ठावनवीं रमैनी। Guru Purnima आने वाली है। कल हमारे आश्रम में पहली तारीख को ये कार्यक्रम मनाया जाएगा। सदगुरु कबीर साहब गुरु और शिष्य के संबंधों के बारे में क्या कहते हैं, गुरु का जीवन में क्या महत्व है और शिष्य का क्या योगदान है, इन विषयों पर अनेक ढंग से चर्चा है। संसार में परमार्थ पथ पर चलने वालों के लिए गुरु से बढ़कर के कोई नहीं है। दो धाराएं हैं, गृहस्थ और विरक्त, और दोनों में परमार्थ पथिक होते हैं और दोनों के लिए गुरु की महती आवश्यकता है, क्योंकि दोनों को शांति चाहिए। और जब दोनों श्रद्धा, भक्ति, सेवा, उपासना से अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं तो दोनों को शांति मिलती है। इसलिए गुरु एक बहुत बड़ा आधार है कल्याण इच्छुकों के लिए। तो सभी नर नारियों को, चाहे वे गृहस्थ हों या विरक्त हों, गुरु की उपासना बड़े ही श्रद्धा और आदर के साथ होना चाहिए। गुरु के बारे में सदैव से शास्त्रों में भी बारंबार चर्चा की गई है कि गुरु का क्या योगदान है, गुरु का परमार्थ पथिकों के लिए कितना बड़ा संबल मिलता है गुरु के द्वारा। सदगुरु कबीर ने खुद कहा है, सब धरती कागज करूं लेखन सब बन राय, सात समुद्र की मसी करूं गुरु गुण लिखा न जाए।
सारी धरती को कागज बना लिया जाए और सारे जंगलों को कलम बना लिया जाए और सातों समुद्रों को स्याही बना लिया जाए, फिर भी गुरु के महिमा को, गुरु के ज्ञान को लिखा नहीं जा सकता। इसलिए गुरु, गुरु का अर्थ ही होता है, गुरु माने श्रेष्ठ, महान, वजनदार। तो गुरु की उपासना, अब गुरु के नाम पर तमाम प्रकार के ऐसे भी लोग हो गए हैं जो अपने को गुरु कहते हैं, लेकिन वो गुरुत्व में नहीं ठहरे हैं। वो गुरुता होनी चाहिए, वो रहनी, वो आदर्श, वो जीवन, वो सदाचार, वो साधना, वो त्याग, वो वैराग और वो मन इंद्रियों का संयम, इन तमाम कसौटियों से कसा हुआ गुरु का व्यक्तित्व अमृतमय होता है। और फिर ऐसे गुरु की उपासना कोई भी हो, राजा हो, रंक हो, सभी करते हैं। तभी तो कहा गया है, राम कृष्ण से को बड़े, उन्हों तो गुरु कीन, तीन लोक के वैधनी गुरु आगे आधीन। रामायण में भी ये बात आई है कि भला बताओ, राम और कृष्ण से श्रेष्ठ कौन हो सकता है? उन्होंने भी तो गुरु किया है, वे भी तो जाकर के गुरु के चरणों में अपना सिर झुकाए हैं। कहा जाता है कि संसार में वे सर्वश्रेष्ठ हैं, अवतारी पुरुष हैं, लेकिन ऐसे अवतारी, ऐसे भगवान, ऐसे परमात्मा भी गुरु के चरणों में जाकर के सिर झुकाए हैं और उनकी उपासना करके ही वे महान बने हैं। अगर वे गुरु उपासना ना करते, गुरु की शरण में न जाते, तो फिर जो इतनी बड़ी उनकी महिमा और पदवी दी गई है वो ना होती। इसलिए गुरु, गुरु का बहुत बड़ा महत्व है। सदगुरु कबीर ने कहा, सदगुरु की महिमा अनंत अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उघारिया अनंत दिखावन हार। सदगुरु के मिलने पर वो विवेक की आंखें खुलती है और फिर संसार हमें साफ दिखता है, नहीं तो दिखता कहाँ है। विवेकवान पारखी सदगुरु के अभाव में मनुष्य संसार को कहाँ देख पाता है।
वो दृश्यों को देखना संसार का दिखना नहीं है, बल्कि यथार्थ रूप में संसार जैसा है, यहाँ के नर नारी जैसे हैं और यहाँ की वस्तुएं जैसी हैं, उस ढंग से देख पाना ये संसार का दिखना है। कैसा है संसार? परिवर्तनशील, क्षणभंगुर, मेरे स्वरूप से अलग और निरंतर गतिशील है। एक रूप से दूसरे रूप में चीजें बदल रही हैं, प्राणियों का शरीर बदल रहा है, यहाँ दुख, रोग, बुढ़ापा, वियोग, मृत्यु, ये सब के ऊपर अपना कब्जा जमा रखे हैं। और इसको इस ढंग से देख करके सब तरफ से मन को निष्काम करना, ये संसार को देखना है। और ये दृष्टि कहाँ से मिलती है? गुरु से। इसलिए गुरु की बहुत बड़ी जरूरत है। तो सदगुरु कबीर ने गुरु और शिष्य का एक जो बानक है, बीजक में एक बहुत बढ़िया पद कहा है, आज उसी पर हम चर्चा करते हैं। तै सुत मान हमारी सेवा, तो कहाँ राज देव हो देवा। अगम दृगम गढ़ देव छुड़ाई, औरो बात सुनहु कछुआई। उत्पत्ति पर लय देव दिखाई, करहु राज सुख बिल सो जाई। एक बार ना होई है बाको, बहुरी जन्म ना होई है ताको। जाए पाप सुख होई है घना, निश्चय बचन कबीर के मना। साधु संत ते जना, जिन्हें मानल बचन हमारे। आदि अंत उत्पत्ति पर लय, देखहु दृष्टि पसार। सदगुरु शिष्य को आमंत्रित करते हैं और बड़े प्यार से, बड़े स्नेह भाव से साहब कहते हैं कि हे शिष्य, हे पुत्र, शिष्य पुत्र की तरह ही होता है। शिष्य को पुत्र भी कहा जाता है। और ये बात तो गुरुदेव सदगुरु अभिलाष साहेब जी के मुखारविंद से तो बहुत सुना गया। वे सदैव शिष्यों को बेटा कहते थे।
और बड़े प्यार से, और जितना एक माँ प्यार करती है उससे बढ़ करके कहीं गुरुदेव जी का प्यार हुआ करता था। तो यहाँ पर सदगुरु कबीर कहते हैं, तय सुतमान हमारी सेवा। हे पुत्र, तुम हमारी सेवा को स्वीकारो। अगर तुम मेरी सेवा को स्वीकार कर लोगे तो मैं तुम्हें एक राज दूंगा। हे देव, मैं तुम्हें ऐसा राज दूंगा कि जो संसार में कहीं ऐसा नहीं है। राज, कौन सा राज? स्वरूप स्थिति का राज। ये बाहर के राज उतना आनंददायी नहीं होते, यहाँ का सारा आनंद भी क्षणिक है, लेकिन सदगुरु का दिया हुआ जो राज है शिष्य के लिए, वो निष्कंटक राज, सदा सदा कायम रहने वाला राज। और सदगुरु कहते हैं शिष्य के लिए और आगे भी कि अगम दृगम गढ़ देव छुड़ाई, औरो बात सुनो कछुआई। मैं तुम्हारे दृश्यमान और अदृश्य जो बंधनों के किला हैं, जेलखाने हैं, वह भी तुम्हारे लिए मैं समाप्त कर दूंगा। और भी मेरी बातें कुछ सुनो, मैं तुम्हें जन्म मरण के चक्र से भी छुट्टी दिला दूंगा और फिर तुम निष्कंटक राज करो, तुम्हारा एक बाल भी बांका नहीं होगा। इस राज को प्राप्त करने के बाद तुम बहुत सुरक्षित हो जाओगे और जन्म मरण के चक्र से सदा के लिए छुट्टी पा जाओगे। तुम्हारे सारे पाप समाप्त हो जाएंगे और तुम पूर्ण सुखी हो जाओगे। ये बात मेरी निश्चित करके मानो। वही संत है, वही साधु है, वही साधक है जो हमारी बातों को मानता है और जो मेरी इन बातों को मानता है वह फिर उत्पत्ति प्रलय, जन्म और मृत्यु, निर्माण और विनाश, उदय और व्यय, इन सब को देख लेता है। उसको फिर एक विवेक दृष्टि मिल जाती है और फिर वो दृष्टि मिलने के बाद फिर वो संसार में कहीं नहीं बंधता, कहीं नहीं दुखी होता और उसका जीवन पूर्ण शांति का सागर हो जाता है। इस प्रकार से ये थोड़े में इस पद का भाव रहा। और थोड़ी सी चर्चा करें। पहली बात सदगुरु कहते हैं, तय सुतमान हमारी सेवा। गुरु शिष्य से कहते हैं कि बेटा तुम हमारी सेवा को स्वीकार करो। क्या सेवा करना चाहते हैं गुरु? कौन सी सेवा?
लोक प्रचलन तो यह है कि शिष्य सेवा करता है गुरु की, और गुरु यहाँ पर आमंत्रित करते हैं कि तुम हमारी सेवा को स्वीकार करो, मैं तुम्हारी सेवा कर रहा हूँ। ये क्या बात है? उल्टी गंगा यहाँ पर साहब कैसे बहा रहे हैं? उल्टी गंगा नहीं है। गुरु की सेवा शिष्य की सेवा से बहुत ही कीमती है, बहुत ही मूल्यवान है। शिष्य तो गुरु की थोड़ी सी कुछ चीज़ों से उनके हाथ पैर शरीर की सेवा करता है, उनके कपड़े धो सकता है, उनके लिए भोजन बना सकता है, उनके कमरे में झाड़ू लगा सकता है, उनके बर्तन धो सकता है और उनकी मालिश कर सकता है और भी कुछ काम कर सकता है। ये शिष्य द्वारा सेवा की जाती है और ये सारी सेवा क्षणिक होती है। शिष्य गुरु की जो सेवा करता है तो शरीर की करता है और गुरु का शरीर एक दिन समाप्त हो जाता है, तो शिष्य द्वारा की गई सेवा भी तो क्षणिक हुई। लेकिन गुरु जो सेवा करते हैं वो अनमोल है, वो अटल है, वो नित्य के लिए है। गुरु के द्वारा की गई सेवा शिष्य के कल्याण की बात है। अनादिकाल से शिष्य इस संसार के चक्र में भटक रहा है, अपने मन तथा इंद्रियों के चक्र में पड़ करके, इच्छाओं, कामनाओं, वासनाओं में पड़ करके, संसार का मोह करके, यहाँ की लोभ, आसक्ति और विकारों में डूब करके ये भटक रहा था। और इस भटकने का परिणाम क्या हुआ? जलन, जन्म और मरण, संसार का भव व्याधि, तो यही सब तो मिल रहा था। ना अपने स्वरूप का बोध था, ना शरीर का ज्ञान था, और ना संसार का की समझ थी, ना व्यवहार की कुशलता थी, ना परमार्थ की। गुरु की शरण में आने के बाद जब गुरुदेव ने हमारी सेवा शुरू किया, तब हमारा जीवन बदलता गया। सब लोग देख सकते हैं अपने अपने जीवन को, जो आज हमारा जीवन ऐसा है तो क्यों है? कोई डॉक्टर साहब की कृपा से, कि मास्टर साहब की, कि प्रोफेसर साहब या नेताजी की कृपा से, या वकील साहब की? जो जीवन आज हमारा कुछ सुधरा हुआ है, संस्कारित है, और दया, क्षमा, प्रेम, करुणा, सजगता, सावधानी के कुछ हैं सुगंधी हमारे जीवन में, वह सब किसी सदगुरु की कृपा से है। और जो हमें ये बोध मिला कि मैं संसार से अलग, शरीर से अलग, प्राणी पदार्थों से अलग अविनाशी आत्मा हूँ, ये कहाँ से विचार मिलेगा? किसी गुरु से ही मिलता है। तो गुरु की के द्वारा जो सेवा की गई है वह अमोघ है, वो कभी ना नष्ट होने वाली है। तो ऐसी सेवा करने के लिए सदगुरु यहाँ शिष्य को आमंत्रित करते हैं, क्योंकि उनकी सेवा से साधक का जीवन बदल जाता है। इसीलिए सदगुरु ने आगे कहा है कि जाको सदगुरु ना मिला व्याकुल दौं दिस धाय, आँख न सूझे बावरा घर जरे घूर बुताए। सदगुरु के मिलने से वह दृष्टि मिलती है कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और जिनको सदगुरु नहीं मिले हैं तो उनकी दशा वैसे ही होती है कि जैसे उसके खुद के घर में आग लगी है और आग से वो विह्वल परेशान हो करके आग को बुझाना चाहता है, तो जहाँ आग लगी वहाँ पानी न डाल के घूरे में पानी डाल रहा है। ये समझ ही नहीं मिलती है उसको। आग लगी है अंतःकरण में, विकारों की, दोष दुर्गुणों की, आसक्ति अहंकार की आग है, और इस आग में सारा संसार जल रहा है और इस आग से पीड़ित भी होते हैं लोग। तो क्या करते हैं? घूर में पानी डालते हैं। घूर क्या है? बाहर पेड़, पहाड़, नदी, झरने, मंदिर, मस्जिद, तीर्थ, मूरत, इनमें पानी डालो, मत्था टेको, जल चढ़ाओ, प्रार्थना करो, तो इससे क्या होगा? हमारा अंतःकरण शुद्ध हो जाएगा, काम क्रोध लोभ मोह मिट जाएंगे, आसक्ति अहंकार समाप्त हो जाएंगे, इच्छाएं कामनाएं शांत हो जाएंगी और आत्मतृप्ति का अनुभव होगा। कुछ नहीं होने वाला है इससे। इसीलिए साहब कहते घूर बुताए, पानी जहां डालना है वहां डालो। तो मतलब सद, सदगुरु के प्रति वह भाव रखो और फिर उनसे वो प्रेरणा लेकर के अपने अंतःकरण को शुद्ध करने की बात है। तो सदगुरु यहाँ कहते हैं कि हे शिष्य, तू मेरी सेवा को स्वीकार कर, मैं तुम्हें इस संसार के भवव्याधि से छुड़ा करके आत्म स्थिति के निष्कंटक राज को देना चाहता हूं। हे देव, तू मेरे इस राज को समझ। तो कह राज देव हो देवा, हे देव, मैं तुम्हें एक राज देना चाहता हूं। राज क्या है? वो है स्वराज।
आत्मराज, इसे बात को श्रुति में भी कहा गया है, तस्यात्मायम लोकः, उसके लिए आत्मा ही अपना लोक हो जाता है, अपना राज हो जाता है। बाहरी लोक में हम भटक रहे हैं और इस लोक में जो दृष्टिगोचर है, प्राणी पदार्थ और ये देह गेह आदि से भरा हुआ ये राज कैसा है? हाय तौबा इसी में तो चल रहा है। संयोग वियोग, रोना धोना, चिल्लपों और मारकाट, ये सब यहीं पर चल रहा है। और इस राज में कोई स्थिर रहता है? भय, चिंता, शोक, पीड़ा रात दिन हमें सताते रहते हैं। इस राज में कोई दम नहीं है। इस राज को पाने वाले भी कितने ऐसे होते हैं जो बेचारे हाय हाय करते रहते हैं, दुखी बने रहते हैं। साहब उस राज की बात कहते हैं जहां जिसे प्राप्त करके सारी पीड़ा, सारे शोक, सारा भय, सारी चिंता समाप्त। साहब कहते हैं अगम दृगम गढ़ देव छोड़ाई। अगम और दृगम ये दो प्रकार के बंधन हैं, जेल खाने हैं, किले, गढ़ किला को कहते हैं। यहाँ किला है जिसमें हम बंद हों और व्यवस्था पूर्वक बंद हों तो वो जेल खाने, और वे हैं दो प्रकार के, एक आंखों से दिखने वाले और दूसरा ना दिखने वाला। तो दिखने वाला बंधन क्या है? वे हैं घर, परिवार, पुत्र, पत्नी, पति, रुपए, पैसे, जमीन, जायदाद, शरीर, रूप, सौंदर्य, इन सब का मोह, इन सब की आसक्ति, ये दिखते हैं। और ये साहब इसके लिए कहते हैं दृगम, दिखने वाले, दृग, दृग से जो दिखे, आंखों से जो दिखे, और ये दिखने वाले बंधन भी बहुत भयंकर होते हैं। इसे पारखी भाषा में कहें तो यह है खानी जाल, मोटी माया। और साहब कहते हैं कि ये तुम्हारे बंधन को मैं मिटा दूंगा। कैसे मिटा देंगे? बताएंगे साहब। सदगुरु बताते हैं शिष्य को कि इन सब चीजों में, प्राणी पदार्थों में जो तुम ममता बना रखे हो, तादात्म्य स्थापित कर रखे हो और दृढ़ करके अपना मान रखे हो, यही तो दुख का कारण है, यही तो सारे पाप की जननी है।
अपना मान करके लोग उसी में इतना चिपक जाते हैं, फिर ये राग, ये आसक्ति ही सारे कुकर्म करवाती है। आज देखते नहीं है संसार में क्या हो रहा है। अपनी देह पहले मानी गई, स्वयं को पहले देह माने, मैं देह हूँ। और देह बनने के बाद जो कुकर्म होता है, नंगा नाच होता है, संसार में भटकाव होता है, लोगों को दुख दिया जाता है। इंद्रियों को पोषने के लिए वासनाओं को जैसे तैसे हम भोगें और वो कर्म करते हैं लोग। अपने शरीर की सुख सुविधाओं को इकट्ठी करने के लिए दूसरों की चीजों को छीनने झपटने में कोर कसर नहीं रखते हैं। अपना बेटा बेटी मान करके मोह करते हैं और फिर उनको संपन्न बनाने के लिए अपने ही भाई बंधुओं को सताते हैं, उनकी चीजें छीनते हैं, उनका हक मारते हैं। तो ये सब दृगम बंधन है, दिखने वाले स्थूल, और ये महाभयंकर हैं। और सदगुरु कहते हैं कि मैं तुम्हारे इस जेल खाने को, इस बंधन को मिटा दूंगा। इसमें जीव बंधा है कि नहीं? ये जेल खाना है, बंद है सभी, इन्हीं से नहीं निकल पाएंगे, तब वे मन की सूक्ष्म बातों को कैसे काट सकेंगे, सूक्ष्म बंधनों को कैसे मिटा पाएंगे? तो सदगुरु की कृपा से, सदगुरु के उपदेश से ये बंधन कटते हैं। ये समझ में आता है, ये दिखाई पड़ता है कि मेरा कोई है नहीं। और दिखता है, सबको दिखता है, लेकिन ये बात समझ में नहीं आती, ये बात अंतःकरण में बैठती नहीं है जल्दी से। कौन नहीं देखता है कि यहाँ छोड़ छोड़ करके लोग जा रहे हैं? किसने नहीं किसी मृत्यु को देखा? अपने घर परिवार रिश्ते नातों में किस जाते नहीं देखा किसने? यहाँ से आए दिन सुना जाता है कि अमुक का एक्सीडेंट हो गया, अमुक का हार्ट अटैक हो गया, उनको लकवा लग गया और उनकी मृत्यु हो गई, उनको असाध्य रोग हो गया, वे चले गए, जवानी में चले गए। ये आए दिन घटनाएं घट रही हैं और ये देखते हैं, हम जाते हैं उनकी शव यात्रा में कंधा भी देते हैं और चले आए, और जहाँ के तहाँ फिर वही मोह माया, फिर वही आसक्ति।
तो ये देखते हुए भी कहाँ हम देख पाते हैं? ये दृष्टि सदगुरु से मिलती है। इसीलिए साहब कहते हैं, मैं तुम्हारे इस खानी जाल के जो स्थूल बंधन है, दृगम, दिखने वाले मोटे मोटे, इनको पहली बात बताऊंगा कि जहां जहां तुम मोह करके फंसे हुए हो, इन सारी फांसियों को मैं काट दूंगा, क्योंकि इन बंधनों में बंध करके तुम विवशता का अनुभव कर रहे हो। तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है कि मैं बंधन में हूं, मैं दुखी हो रहा हूं, मैं जल रहा हूं, मेरे ये मनोविकार, इच्छाएं, कामनाएं, वासनाएं मुझे रात दिन जला रही हैं, पीड़ित कर रही हैं। एक क्षण के लिए भी शांति नहीं मिलती, चैन से बैठ नहीं पाते, लोगों के साथ सुंदर व्यवहार नहीं कर पाते, और आत्मस्वस्थता तो है ही नहीं है। तो ये दो बंधन को मैं मिटा दूंगा। और दूसरा बंधन है आगम। अगम का मतलब जो दिखे ना, जो जिसका बाहरी गम नहीं है, बाहरी रूप से वो दिखते नहीं है, आंखों से दिखने वाले नहीं है, उसे हम कहेंगे झीनी माया। झीनी माया, वाणी जाल। और वो है मान सम्मान, वासनाएं, इच्छाएं, कामनाएं, स्वर्ग नरक, देवी देवता, ईश्वर ब्रह्म, भगवान भवानी, ये अंदर में जो किसी परमात्मा से मिल करके तृप्ति की कल्पना हो रही है, ये सब झीनी माया है। और इसको भी मैं बताऊंगा। सदगुरु कहते हैं कि ये बंधन को भी मैं मिटा दूंगा। ये भी एक जेल खाना है, इसमें भी तो जीव बंधा हुआ है। ये मन की जो तमाम कल्पनाएं हैं, इसी को सदगुरु ने कहा है कि प्रत्यक्ष, परोक्ष और अपरोक्ष, ये तीन बातें हैं। बहुत समझने की बातें हैं ये। पहली बात है प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष है इंद्रियों के विषय, जो इंद्रियों द्वारा प्रतीतमान पांच विषय हैं, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, भोग पदार्थ, ये सारे उपलब्ध चीजें, ये सब प्रत्यक्ष हैं। और सारा संसार इन प्रत्यक्ष भोगों में ही ज्यादातर डूबा हुआ है। और इसी में सब पच पच करके अपने जीवन को गंवा रहे हैं। कुछ लोग होते हैं जो इन भोग पदार्थों से और इन चीजों से, लोगों से ऊबते हैं, और उनके मन में कल्पना होती है कि यहाँ रह कर के ये खाते पीते, देखते भोगते और चीज़ों को इकट्ठा करते, जोड़ते धरते, लोगों से मिलते जुलते और इसमें सब घाऊ माऊ करते कब तक हम बिताएंगे जीवन।
और यही सब करते करते बुढ़ापा आ जाता, रोग आ जाता है, अथवा अचानक जवानी में ही कभी मृत्यु आ जाती है। अब अंततः बुढ़ापे तक तो व्यक्ति चल ही देता है। और देखते हैं कि कुछ मिलना ना जुलना, यही सब में हाय हाय करते करते अंततः फाय फाय फिस हो जाना है। तो कुछ लोगों को इन स्थूल प्राणी पदार्थों, प्रत्यक्ष विषयों से ऊब होती है और वे कुछ परोक्ष में टटोलते हैं कि नहीं, कोई भगवान होगा, कोई देवी होगी, कोई देवता होगा, कोई लोक होगा, कोई धाम होगा जहाँ पहुँच करके हमें आनंद मिलेगा, तृप्ति मिलेगी, कृतार्थता मिलेगी, शांति मिलेगी। तो वो कल्पनाओं में फिर टटोलते हैं। परोक्ष उसे कहा जाता है, परोक्ष, बाहर। मन की कल्पना है, वो है नहीं। जैसे प्रत्यक्ष बंधन है वैसे ही परोक्ष भी बंधन है, वह भी भटकाव है। वो कैसा भटकाव है? पहली बात तो है कि बाहर ना हो कोई चीज, ये देवी देवता भगवान भवानी का, तो ये मन में आदमी को थोड़ी थोड़ी बातों में बड़ा अमरस जल्दी होने लगता है और ये बहुत खतरनाक रोग है और ये ज़्यादातर लोगों के दिल दिमाग में बसा हुआ होता है। ज़्यादातर नहीं कहें, हम सबके कहेंगे। जो भी साधक नहीं होगा, जो अपने दिल दिमाग स्वभाव अंतःकरण को नहीं परखता होगा, सबके अंदर ये मान का रोग है। सदगुरु कबीर ने कहा है कि पीर पैगंबर औलिया मान सबन को खाए। ये मान सबको खा रहा। अधार्मिक जगत के लोगों को तो और ज्यादा, ये धार्मिक कहलाने वाले ये मान प्रतिष्ठा के चक्कर में तो और ज्यादा भटकते हैं। और घर घर की यही कहानी है। बहू को मन में बड़ा मलाल है कि सास मुझे ऐसे बोल दी, और सास के मन में बड़ा दुख है कि बहू मेरा सम्मान नहीं की। इसी प्रकार पिता सोचता है कि ये बेटा बातें नहीं मानता है और जैसे सम्मान करना चाहिए, जैसे भाव रखना चाहिए, वो नहीं देता। अब बेटे के मन में ऐसे है, ये तो है थोड़ा थोड़ा सबके अंदर। और किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने कुछ के, बस मार मन में पीड़ा, मुंह फुला लिए। अरे छोटे बच्चे के मन में भी ये बात बैठी है। गुरुदेव जी की वो घटना याद आती है। गुरुदेव जी एक बार धानीपुर में थे, गोंडा जिला में धानीपुर कबीर आश्रम है। वहाँ पर एक संत थे श्री गुरुबोध साहेब, पुराने संत, उनकी समाधि बनी हुई थी। और वहीं पर गुरुदेव जी बैठे, पास में कुछ भक्तों से मिलजुल रहे थे।
एक परिवार आया, उधर कर्नेलगंज की ओर से एक परिवार आया गुरुदेव जी के दर्शन करने के लिए। उनके साथ में एक छोटा बच्चा भी था। तो सब लोग तो बैठे गुरुदेव जी के पास कुछ चर्चाएँ कर रहे थे और वो बच्चा खेलते खेलते गया और समाधि पर बैठ गया। और गुरुदेव जी ने उसको कहा, करे चौधरी, समाधि से नीचे उतर करके खेलो। और इतना कहे कि वो एकदम नाराज, मुझे चौधरी कह दिए सबके बीच में। अब वो नाराज हो गया, बोला तो कुछ नहीं, लेकिन बिल्कुल गुरु जी से नाराज। जब सब लोग चलने लगे, उसके माता पिता, दादी दादा, तो उन लोगों ने कहा कि बेटा चलो गुरु जी की बंदगी करो, अब चलना है घर। बंदगी नहीं किया, बहुत मनाए लेकिन नहीं किया बंदगी वो। जबकि वो बंदगी करता था विधिवत बैठ करके तीन बार saheb bandagi, लेकिन फिर नहीं किया। जब दूसरे साल फिर आए वे लोग, अथवा गुरु जी उन्हीं के यहाँ गए थे, लेकिन मिले सब लोग, वो बच्चा भी रहा और कहे कि बंदगी करो, बंदगी नहीं किया। लोगों को पता न चले क्या हो गया इसको, अचानक एकदम बदलाव आ गया, ये बंदगी नहीं कर रहा है। तीसरी बार फिर मिले, अब की दो साल बीत चुके थे, अब बंदगी नहीं कर रहा था। तब उसके माता-पिता समझ गए कि गुरुजी ने उस समय कह दिया था जो, इसीलिए ये नाराज हो गया, बंदगी करना बंद कर दिया। तो आए और बताए कि साहब ये नाराज हो गया है, आप समाधि से उतरने के लिए इसको कहे थे कि चौधरी नीचे उतर के खेलो, और ये नाराज हो गया, तब से बंदगी बंद कर दिया। तब गुरुजी के सामने जब वो आया, कहा कि बेटा तुम मुझे क्षमा करोगे कि नहीं, तुम क्षमा कर दो मुझे। तब फिर वो क्षमा किया और फिर बंदगी करना शुरू किया। तो मतलब मान, उसको भी मलाल हो गया मन में कि मुझे चार लोगों के बीच में चौधरी कह दिए। अरे वो तो मनुष्य का बच्चा है, कुत्ते को भी इस बात का गम हो जाता है, दुखी हो जाता है, चला जाता है और फिर आता है। जानवरों में भी ऐसा होता है, हाथी को तो बहुत ज्यादा होता है। एक घटना है, एक हाथी पालने वाला व्यक्ति था, हाथी के लिए रोट बनाया, वो मोटा, कोई मोटे अनाज का बना करके पकाया जाता है, तो दो चार किलो का वो बनाता है, तो पका करके तैयार कर लिया था। इतने में वो हाथीवान जो व्यक्ति था उसका एक बच्चा था, वो आ गया कि मैं भी खाऊंगा। तो थोड़ा सा तोड़ करके उसमें से पचास ग्राम बच्चे को दे दिया।
और हाथी वहीं खड़ा देख रहा था। और फिर हाथी को दिए तो हाथी नहीं खाया कि मेरे हिस्से में से इसको तोड़ करके दे दिए, नहीं खाया। फिर वो फिलवान बहुत मनाया हाथी को, तब खाया। पशु को भी ये गम रहता है, अभी मनुष्यों में क्यों ना रहे, रहता है। लेकिन ये कितना भयंकर बंधन है, ये दुख है। ये मन में सबके जो मान का रोग है, व्यक्ति को शांति नहीं लेने देता है। और सदगुरु कहते हैं कि मैं तुम्हारे इस जेल खाने को, इस बंधन को, इस दुख को भी मिटा दूंगा। वो बता देंगे कि क्या तुम छोटी-छोटी बातों के लिए अपने मन में पीड़ा बनाए रखे हो, छोड़ो। ये मन का कचरा है, अंतःकरण का कचरा। जैसे घर में कचरा भरा हो तो घर का वातावरण खराब लगता है और अच्छा नहीं होता है घर। ऐसे हमारे मन में कचड़े कुछ इकट्ठे रहते हैं, हम समझ नहीं पाते हैं और उन कचड़ों में ही हमारा जीवन बीतता रहता है। सदगुरु कहते हैं कि मैं तुम्हारे इस अगम, जो सूक्ष्म ना दिखने वाले बंधन है, इसको मिटा दूंगा। और भी कौन बंधन है? जो परोक्ष के देवी देवता, भगवान भवानी। कहाँ भगवान बैठा है? कौन भगवान आकर के हमारा उद्धार कर देगा? कहाँ ऐसा लोक है जो स्वर्ग है, कोई धाम है, गोलोक, शिवलोक, विष्णुलोक, साकेत लोक, ब्रह्मलोक, कहीं ऐसा कोई लोक नहीं है जहां पहुंच करके हम किसी सुंदर सुंदर हाथ पैर वाले देवी देवता के दर्शन करें और हम कृतार्थ हो जाएं। कृतार्थता की जगह है तो यही है आज मानव जीवन, सदगुरु की शरण, आत्मलोक। ऋषियों ने कहा है उसके लिए कि तस्य आत्मायम लोकः, उसके लिए आत्मा ही अपना लोक है। आत्मानं चेद विजानीयात अहमस्मीति पुरुषः किमिच्छन्न कस्य कामाय शरीर मनुसंजरेत। जिसने यह जान लिया कि आत्मा ही उसका अपना लोक है, तो किस इच्छा किस कामना में पड़ करके वे अपने ऊपर इच्छाओं कामनाओं का जन्म मरण का बुखार चढ़ाए रखेगा। इसलिए सदगुरु कहते हैं कि मैं तुम्हें इस अगम जो सूक्ष्म बंधन है, मन की इच्छाओं कामनाओं का, यह भी मिटा दूंगा। तो मैं कह रहा था कि प्रत्यक्ष के बाद परोक्ष आता है। परोक्ष है कल्पनाओं का विषय, और कल्पनाओं से भी हटा करके सदगुरु अपरोक्ष का बोध करा देते हैं। ये दोनों चीजें बंधनदायी दुखदायी ही होती हैं, प्रत्यक्ष और परोक्ष। ये हमारे स्वरूप से भिन्न जड़ पसारा है और ये सारे बंधन ही हैं। प्रत्यक्ष का पसारा से हटा नहीं जा सकता, देह गुजर तो प्रत्यक्ष में करना होगा। और परोक्ष, परोक्ष में गुजारा की कोई बात नहीं, वो केवल भ्रम है।
और प्रत्यक्ष में गुजारा तो करना है, लेकिन वहीं लोभ मोह हो गया तो वह भी दुखदाई, बंधनदायी हो गया। तो ये दोनों कुल मिलाकर के बंधन देने वाले हैं अंततः अपरोक्ष। अपरोक्ष निज चेतन स्वरूप, अपनी आत्मदशा, मेरी स्वसत्ता, उसको जानना, समझना, ये सदगुरु के ज्ञान से, सदगुरु के द्वारा दृष्टि मिलने से ही संभव है। इसी बात को स्वामी शंकराचार्य जी अपने ग्रंथ विवेक चूड़ामणि में बहुत स्पष्ट भाषा में कहते हैं, अस्ति कश्चित स्वयं नित्यम अहम प्रत्यय लंबनः अवस्थात्रय साक्षी सन पंचकोश विलक्षणः। अस्ति कश्चित स्वयं नित्यम, अस्ति है कोई नित्य सत्ता, कोई एक नित्य सत्ता है जो क्या करती है? अहम प्रत्यय, मैं का आधार है। जहां से मैं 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 की ध्वनि निरंतर उठ रही है, वो क्या है? कोई एक निश्चित नित्य सत्ता है और वहीं से निरंतर मैं का ध्वनन हो रहा है। हरदम हम कहते हैं ना, मैं यह काम करूंगा, मैं नहीं करूंगा, मैं थक गया हूं, मैं अभी वहां जाऊंगा, मुझे खाना है, मुझे नहीं खाना है। मतलब हरदम मैं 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 की जो ध्वनि जहां से निकल रही है वो कोई नित्य सत्ता है। उसका आधार क्या है? वही आत्म तत्व है, चेतन तत्व है, वही मेरा निज स्वरूप है। उसे ही जीव, चेतन, आत्मा, सोल, रूह, खुदा, कुछ भी शब्दों से हम पुकारें, वही तत्व है। तो स्वामी जी कहते हैं अहम प्रत्यय लंबन अवस्था त्रय साक्षी सन, जो तीन अवस्थाओं का साक्षी है, जागृत, स्वप्न, सुसुप्ति, ये तीन अवस्थाएं हैं। तीनों अवस्थाओं का साक्षी वही आत्मा है। जागृत में भावात्मक और स्वप्न में आभासात्मक और सुसुप्ति में अभावात्मक। जब हम जागते हैं तो भावात्मक, ये दिख रहा है सब, नदी, पेड़, पहाड़, पशु पक्षी, मनुष्यों से भरा हुआ संसार, ये भावात्मक ज्ञान हमें जागृत में होता है। और स्वप्न में आभास, जागृत में जो देखा सुना गया है उन्हीं संस्कारों का आभास स्वप्न में होता है, तो स्वप्न में आभासात्मक और सुसुप्ति में अभावात्मक। अभाव, कुछ नहीं दिखना, कुछ ना दिखना भी तो एक ज्ञान है।
जब व्यक्ति सोता है और गहरी नींद में गया तो कुछ नहीं जाना, और जब उठता है तब कहता है आज ऐसा सोया कि कुछ नहीं जाना। कुछ ना जानना भी तो एक ज्ञान है। कुछ नहीं जानना वाला, जानने वाला कुछ नहीं नहीं हो गया, वो था, बस अंतःकरण का, चित्त का विलय हो गया उस समय, इसलिए बाहर का ज्ञान ना हुआ, इसलिए वो कहा कि कुछ नहीं जाना। चित्त वृत्ति उस समय शांत हो गई थी, इसलिए कुछ नहीं जाना। तो ये अभावात्मक। ये तीनों अवस्थाओं में, तीनों अवस्थाओं का जो साक्षी है वही चेतन आत्मा है, वही हम और आप हैं, और इसका बोध सदगुरु कराते हैं। इसे ही अपरोक्ष बोध कहते हैं। तो साहब कहते हैं कि मैं तुम्हारे इन दो जेल खानों को समाप्त कर दूंगा, तुम इनमें बंद हो अनादिकाल से, और यही भवबंधन है। और भी साहब दुखों को मिटाने के लिए कहते हैं कि औरों बात सुनो कछुआई, इसके अलावा भी है साधक, तुम मेरे निकट आओ, मैं और भी तुम्हें कुछ रहस्य की बात बताऊंगा। तुम्हारे जीवन में जो और भी दुख हैं, मन की पीड़ा का, व्यवहार का और जीवन गुजर का, अनेक समस्याएं हैं, अनेक शंकाएं हैं, वह भी मैं तुम्हारे दिल दिमाग से निकाल दूंगा, उसका भी समाधान कर दूंगा। उत्पत्ति परलय देव दिखाई, करहु राज सुख बिलसो जाई। साहब कहते हैं कि उत्पत्ति और प्रलय, मैं तुम्हें ऐसी दिव्य दृष्टि दे दूंगा कि तुम उत्पत्ति और प्रलय को देख सकोगे। यहाँ कोई जादुई दिव्य दृष्टि की बात नहीं है कि ऐसी दृष्टि दे देंगे कि उसे कुछ भी दिखने लग जाएगा, ऐसा नहीं है। ये धार्मिक जगत में इस बात का बहुत हवा है कि गुरु कृपा करके शिष्य के दिल दिमाग में ऐसी शक्ति दे देता है कि उसे सब कुछ दिखने लगता है, अथवा शक्तिपात कर देता है गुरु। शक्तिपात क्या कर देगा? शक्तिपात नाम का एक हवा जरूर है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। गुरु केवल रास्ता दिखाएगा, जीवन जीने की कला बताएगा, मन इंद्रियों की स्वस्थता का बोध देगा और आत्मा के बारे में वो निर्णय देगा, समाधान करेगा जड़ चेतन का। यही गुरु के द्वारा सबसे बड़ी शक्ति देना है, यही उनकी कृपा है। और इस कृपा को स्वीकार करने के लिए अब साधक का अंतःकरण तैयार होना चाहिए। साधक खुद पुरुषार्थ करे, और गुरु के प्रति भक्ति भाव रख करके, श्रद्धा रख करके जब वो उसको ग्रहण करेगा तब साधक का लाभ होगा। और कोई कहे कि गुरु साधक के अंतःकरण में वो सारी शक्ति उड़ेल देगा, ऐसे हाथ करे और कृपा दृष्टि निकल करके जाकर उसके आंखों में और उसके अंतःकरण में प्रवेश कर जाए, ऐसा नहीं होता है। लोगों ने तो खूब बना रखा है और टीवी वालों ने तो खूब ऐसे दिखा भी दिया है कि उन्होंने अमुक गुरु ने अमुक शिष्य पर ऐसी कृपा किया और खर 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 निकल करके शक्ति ज्योति जाकर के उनके दिमाग में प्रवेश कर गई और बस उसका जीवन बदल गया। ये कहने सुनने में बातें बहुत अच्छी लगती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। और ग्रहण करने की बात यह है कि गुरु बताता है और शिष्य ग्रहण करता है। अगर ऐसी शक्ति होती तो फिर ये कॉलेज, विश्वविद्यालय और नाना प्रकार की जो संस्थाएं, शिक्षण संस्थान है, ये भी बंद करवा दिया जाता और उन्हीं गुरुजनों को इन भाषा का भी ज्ञान करा करके और जा करके वहाँ कॉलेजों में बैठा दिया जाता और बच्चों को जो दस दस साल, बीस बीस साल पढ़ने के लिए भाग दौड़ करनी पड़ती है, वो ना करना पड़ता। और यही लोग हाथ से अपनी दिव्य दृष्टि दे देते और उनके जीवन में जा करके पूरा बदल देती, सब कुछ काया पलट हो जाता और लोग डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, वकील बन जाते। लेकिन नहीं, डॉक्टर, मास्टर, वकील, इंजीनियर बनने के लिए दस साल, पंद्रह साल, अठारह साल तक पढ़ना पड़ता है, अब मेहनत करना पड़ता है और तब लोग बनते हैं। और कोई जीवन मुक्त कैसे बन जाएगा और आत्मकल्याण कैसे प्राप्त कर लेगा? भगवत प्राप्ति कैसे हो जाएगी केवल आशीर्वाद से? यही तो धर्म के क्षेत्र में बड़ी बड़ी विडंबनाएं हैं और इस बात को ना बताने वालों ने बताया है और ना समझने वालों ने समझा है। धार्मिक जगत आज भी बहुत पीछे है और सदगुरु कबीर आज से साढ़े पाँच सौ साल पहले उस अंधे युग में जहां पर विज्ञान का बहुत सामान्य स्तर था, उस समय भी सदगुरु कबीर ने उस सत्य को देख लिया था। और उस सत्य को देखने के लिए किसी बाहरी विज्ञान की जरूरत नहीं होती है, यथार्थ बोध और प्रकृति के गुणधर्मों को समझने की आवश्यकता होती है। सदगुरु कबीर इसी बात के धनी थे। वे धर्म क्षेत्र के महान वैज्ञानिक थे। उन्होंने उस जमाने में इस सत्य को समझ लिया था। और उस जमाने में क्या कहें, इस बात को कभी भी कोई समझ सकता है। उस प्राक इतिहास काल में महर्षि कपिल ने इसी बात को कहा, ध्यानम निर्विषयम मनः, मन का निर्विषय हो जाना ध्यान है, ये महाविज्ञान है।
और भी ऋषि मुनियों ने खूब कहा है, महाभारत में ये चर्चाएँ खूब आई है। तो ये बातें तो सदैव से होती रही है। जब जब यहाँ पर सभ्यता रही और मनुष्य रहे, तब तब ये निर्णय के ज्ञान भी रहे। और आज फिर ये ज्ञान का बहुत कुछ अभाव क्यों हो गया है? क्योंकि हम लोगों ने, हमारे इन कुछ धार्मिक पुरोहित पंडे, पंडितों, ज्ञानियों, गुरुओं ने समाज के साथ वो न्याय नहीं किया, वो दृष्टि नहीं दी। कुछ अपने स्वार्थ को साधने के लिए इधर की बात उधर ऐसा करके बता दिया, निर्णय ना दिया। और निर्णय ना देने के कारण समाज गुमराह में पड़ गया। और यहाँ पर जो आत्मज्ञान, आत्मबोध, मन इंद्रियों का संयम, कर्मों का सुधार और जीवन में कर्मफल भोग, इन सब का न्याय ना मिला और उनको मिल गया तमाम धर्म कर्म के नाम पर बाह्याडंबर, तीर्थ मूर्त, जप तप और यज्ञ हवन, कथा कीर्तन, मंदिर मस्जिद, पेड़ पहाड़, नदी झरने, इन सब में पूजो, नाम जपो, जल चढ़ाओ, मत्था टेको और नाम लेते रहो, बस मुक्ति हो जाएगी, दुख मिट जाएगा। कुछ नहीं जरूरत है इंद्रियों के संयम की, मन के संयम की, कर्मों के सुधार की, श्रद्धा और भक्ति की, बोध और वैराग्य की। और साहेब कहते हैं कि यही बात मैं तुम्हें बताऊंगा कि इस विरोधाभास में जो आज तक तुम्हारा जीवन बीत रहा था, उससे निकाल करके मैं सत्य के प्रांगण में तुम्हें खड़ा करूंगा। साहब कहते हैं उत्पत्ति प्रलय देव दिखाई, मैं उत्पत्ति और प्रलय तुम्हें बता दूंगा कि संसार में ये निर्माण और विनाश, उदय और व्यय, हानि और लाभ, सुख और दुख के रहस्य क्या हैं। हम स्थूल दृष्टि से एक मकान को जब देखते हैं तो एक सुंदर चमकता हुआ मकान दिखता है, और स्थूल दृष्टि में ही कोई भी मकान हो, चीज हो, व्यक्ति हो, लोभ और मोह का कारण बनता है, क्योंकि हमारे पास वो सूक्ष्म विवेक दृष्टि नहीं है। तो साहब कहते हैं कि मैं तुम्हें ये दृष्टि दे दूंगा कि तुम्हें यथार्थ समझ में आएगा। जब हम मकान को ही और थोड़ा विचार करके देखते हैं तो ईंट पत्थर लोहा सीमेंट का ढेर लगता है, और विचार करके देखते हैं तो धूल जड़ कणों का एक धौरहरा दिखता है। इसी प्रकार ये प्राणियों की देह, किसी को हम किसी युवक या युवती को देखते हैं तो लगता है कि एक सुंदर नौजवान और आकर्षण का केंद्र बनता है, लेकिन जब और विवेक से देखते हैं तो हड्डी मांस चाम का पिंड है।
तो ये दृष्टि जब ज्ञान की, विवेक की दृष्टि होती है तब मिलती है। और सदगुरु कहते हैं कि यह तुम्हें मैं दे दूंगा। विवेक, इसे कहते हैं विवेक। गुरु विवेक और चिंतन से ही सारी स्थूल चीजें खो जाती हैं। हमें निर्मित कार्य पदार्थों में ही तो मोह होता है और वे असली नहीं हैं, माइक हैं। सत तो इकाई है, योग नहीं। इकाई अंतिम सत्य, अयोग है बाहर से उसका चमक दमक का स्थूल रूप। इसलिए चमकता दमकता हुआ रूप में ही हम ना पड़े रहें, बल्कि उसकी सच्चाई को देखें। तो सदगुरु कहते हैं कि मैं तुम्हें यह दृष्टि दे दूंगा। उत्पत्ति प्रलय देव दिखाई और करो राज सुख बिलसो जाई। जो सारे दृश्यों को क्षणभंगुर समझ करके अपने अविनाशी स्वरूप में निमग्न हो जाएगा, फिर वह तो राज करेगा और बड़े आनंद से उसका जीवन बीतेगा, द्वंद्व रहित हो जाएगा और स्वरूप स्थिति, आत्म स्थिति का निष्कंटक उसे खजाना मिल जाएगा। एको बार न हुई है बाको, बहुर जन्म ना हुई है ताको। सदगुरु कहते हैं कि तुम्हारा एक बाल भी बांका ना होगा। जिसने नासवान देह को, प्राणी पदार्थों को नासवान समझ लिया और उसका राग छोड़ दिया, फिर उसकी क्या हानि है? नासवान पदार्थों के प्रति आसक्ति रखना ही अपनी हानि करना है। जो सांसारिक वस्तुओं में रात दिन आसक्त है, उसी को सर्वत्र हानि और लाभ दिखता है। और जिसने राग छोड़ दिया, राग ही तो सारे दुखों की जननी है, और राग को छोड़ने के बाद फिर बाल न बांका कर सके जो जग बैरी होए वाली दशा हो जाती है। जिसने मोह, द्वेष, आसक्ति, लालसा, कामना आदि का सर्वथा त्याग कर दिया है, उसकी इस नश्वर संसार में क्या हानि हो सकती है। अनासक्त तथा स्वरूपस्थ पुरुष जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाता है। सदगुरु कबीर इस जड़ प्रकृति से भिन्न आत्म अस्तित्व, पुनर्जन्म, कर्मफल भोग तथा वासना त्याग से मोक्ष मानते हैं। इसलिए वे कहते हैं बहुर जन्म ना हुई है ताको। यहाँ कहते हैं बहुरी जन्म, फिर से किसी एक सत्ता का जन्म होता है और फिर वो दुख पाता है। तो यहाँ देखिए पुनर्जन्म मान रहे हैं सदगुरु कबीर। बीजक में जगह जगह पुनर्जन्म के स्वर खूब भरे हुए हैं और पुनर्जन्म उसी का होता है जब कोई नित्य सत्ता होती है। आत्म तत्व को वो मानते ही हैं बड़ी गहराई से। तो इस प्रकार से इस सच्चाई को समझने के लिए गुरु की दृष्टि, गुरु का ज्ञान और बोध मिलना कितना जरूरी है। और साहब कहते हैं मैं तुम्हें यह दे दूंगा। ये शिष्य के लिए सदगुरु की कितनी असीम कृपा है कि वे उसके कल्याण की समस्त साधन सामग्री को प्रदान कर रहे हैं। जाय पाप सुख हुई है घना, निश्चय बचन कबीर के मना। साहब कहते हैं कि तुम्हारे सारे पाप समाप्त हो जाएंगे। अनासक्त व्यक्ति के सारे पाप नष्ट होना ही है, क्योंकि आसक्ति ही तो सारे पाप का साधन है। आसक्ति है तो पाप है, और पुण्य समाप्त होता जाएगा उसका। देख लो, जहां जहां जिसके मन में जिन प्राणी और पदार्थों के लिए आसक्ति होती है तो उसके लिए जायज नाजायज कुछ भी करने के लिए वो सोचता रहता है। और जब ऐसा सोचेगा तो धीरे धीरे उसके पवित्र संस्कार, स्वभाव, विचार ये सब मिटने लगते हैं, क्षीण होने लगते हैं। तो साहब कहते हैं कि तुम्हारे पाप समाप्त हो जाएंगे, और पाप समाप्त होने का मतलब है राग, मोह, आसक्ति समाप्त हो जाएगी। और इसका मिट जाना ही साधक का काया पलट होना है। कुछ नया नहीं करना है, बाहर से कुछ पाना नहीं है, लोक लोकांतर में जाना नहीं है, किसी धाम की जरूरत नहीं है, वो है भी नहीं। बस यह घट भीतर सात समुंदर, यही में नदिया नारा, और यह घट भीतर अगिन जरत है, यही में गुरु हमारा। तो यही में डूबने के लिए सात समुंदर भी है, यही में जलने के लिए आग भी है, और यही में उद्धार पाने के लिए गुरु भी है। और इन बातों को बताने वाला कोई बाहरी गुरु की जरूरत है। बाहरी गुरु हमारे भीतरी गुरु को जगाता है, और उसके बिना हमारा भीतरी गुरु सोता ही रहता है। ये तो वैसे ही है, गुरुदेव जी जैसे कहा करते थे कि एक व्यक्ति कमरे के अंदर सिटकनी लगाए बंद है, और बाहर से कोई व्यक्ति सिटकनी लगा दिया है। अब वो निकलना चाहता है, बाहर के प्रकाश, बाहर की हवा, बाहर के लोगों को पाना चाहता है, तो चिल्लाया, तो चिल्लाने से बाहर के लोग सुने और बाहर की सिटकनी खोल दिए। लेकिन बाहर की सिटकनी खोल देने मात्र से तो बाहर नहीं निकल आएगा। अब भीतर वाला जो स्वयं बंद किए है उसको खुद को तो खोलना पड़ेगा। अब बिना भीतर की सिटकनी खोले वो बाहर नहीं निकल सकता है। इसी प्रकार हम दुखों में बंद हैं, अनेक बंधनों में, अनेक मान्यताओं में, आसक्तियों में हम बंधे हुए हैं। तो बाहर का गुरु आकर के हमें बताता है, मानो वो खोल रहा है। अब हम खुद अपनी उन आदतों को, उन स्वभावों को, उन विचारों को, उन मान्यताओं को छोड़ें। और जब छोड़ेंगे तो बाहर के गुरु का भी बल मिलेगा और अपना भी पुरुषार्थ करें, फिर देखिए कितना जल्दी हमारे जीवन से दुख निकल जाएगा।
इसलिए दोनों तरफ की जरूरत है। केवल गुरु हमारे जीवन से दुखों को नहीं मिटा सकता है, लेकिन केवल हम अकेले भी अपने दुखों को नहीं मिटा सकते हैं, इसलिए गुरु की जरूरत है। और Guru Purnima पर इसीलिए गुरु की पूजा की जाती है कि इन उपकारों को याद करता है शिष्य कि हे गुरुदेव, हमारे जीवन में आपका जो योगदान है, अनादिकाल से हम किन किन खानियों में तिरासी लाख नौ सौ निन्यानवे योनियों में हम भटकते रहे। चौरासी लाख योनियां कहा जाता है, तो चौरासी लाख योनियों में केवल एक ही योनि तो है जो दुखों से छुट्टी पाने का उपाय बता सकता है और किया जा सकता है। यहाँ अन्य तिरासी लाख नौ सौ निन्यानवे योनियां जो हैं, वहाँ तो केवल दुख भोगने की जगहें हैं और वहाँ आज तक हम भटकते रहे। आज मानव जीवन मिला और इस मानव जीवन में बड़े सौभाग्य से सदगुरु मिले और सदगुरु मिलने के बाद भी बड़े सौभाग्य से ये मुमुक्षा का भाव जगा और इस भाव को पुष्ट करने वाले वे सदगुरु ही तो हैं। और इस संयोग को अगर हम सफल ना बनाएंगे तो कब हमारा उद्धार होगा। तो सदगुरु यही बात कहते हैं कि जाय पाप सुख होई है घना, मैं तुम्हें ऐसी युक्ति बताऊंगा, ऐसा रास्ता दिखाऊंगा कि तुम्हारे सारे पाप समाप्त हो जाएंगे और तुम्हें घने सुख, मतलब अत्यंत सुख की प्राप्ति होगी। निश्चय वचन कबीर के मना, और ये बात मेरी तुम निश्चय करके मानो। इन बातों से लगता है कबीर साहब गर्वोक्ति कर रहे हैं। गर्वोक्ति नहीं है, ये साधिकारोक्ति है और स्वीकारोक्ति है। किसी बोधवान आत्मलीन सच्चे सदगुरु के लिए तो सारा संसार उसके सामने बच्चे की तरह है, और बच्चे के लिए तो अधिकार पूर्वक माता पिता कह ही सकते हैं कि तुम वहां मत जाओ, नहीं तो दुख में फंस जाओगे। और फिर अपने शिष्यों के लिए गुरु तो कह ही सकता है। अगर गुरु नहीं कहेगा अधिकार पूर्वक उसको दुखों से बचने के लिए तो कौन कहेगा, कौन उसे बचा सकता है? गुरु लल्लो चप्पो करता रहा है, गुरु उसको मुख देखी बात कहता रहा है, तो कौन उसको बताएगा साफ निर्णय बोध विचार की बात? फिर कैसे उसका दुख छूटेगा? इसलिए ये गर्वोक्ति नहीं है। अपने शिष्यों के लिए और अपने जिज्ञासुओं के लिए, अपने भक्तों के लिए गुरु को अधिकार पूर्वक साफ निर्णय कहना पड़ता है। इसलिए साहब कहते हैं कि निश्चय वचन कबीर के मना। और फिर कबीर केवल यहाँ अपने व्यक्तित्व के लिए नहीं, कबीर एक महान ऐसा व्यक्तित्व है कि वे समस्त गुरुजनों में, समस्त विवेकियों में मानो समाये हुए हैं, और समस्त विवेकी मानो कबीर रूप ही हैं।
इसलिए कबीर एक व्यक्ति नहीं, कबीर एक दशा है, एक अवस्था है, एक विवेक का बहुत ऊंचा प्लेटफार्म है। और उस प्लेटफार्म पर पहुंच करके संसार के लोगों को वे उपदेश कर रहे हैं कि तुम मेरी इन निर्णय बोध ज्ञान गंभीर बातों को समझो। इस संसार के समस्त लोगों के लिए ये उपदेश है और इन बातों को समझकर स्वीकार करके ही उनके दुखों का अंत हो सकता है। साधु संत तेई जना जिन मानल बचन हमार, वही साधु है, वही संत है जो मेरी बातों को मानता है, मेरी बातों को माने। और देखिए, संतों साधकों के भी वे आधार हैं। महासाधु, महासंत, महात्यागी, महाज्ञानी, महाजीवन मुक्त पुरुष। तभी तो वे कहते हैं कि वही साधु है, वही संत है जो मेरी बातों को मानता है। मेरी बात क्या है, उनकी बातें क्या हैं? उनकी बात यही है कि संसार से मोह हटा करके अपने स्वरूप की तरफ लौटो, मन इंद्रियों को स्वस्थ करो, इच्छाओं कामनाओं को शांत करो। त्याग और वैराग्य ही सुख प्राप्ति का सच्चा आधार है। तो इस प्रकार से साहेब अधिकार पूर्वक अपने शिष्य के लिए बड़े प्रेम से बताते हैं कि साधु संत तेई जना जिन मानल बचन हमार, मेरी बातों को तुम मानो और मेरी बातों को मानोगे तो तुम्हारे मन की अविद्या आसक्ति सब समाप्त होकर के तुम्हें विवेक का, निर्णय ज्ञान का, संयम और त्याग का सच्चा रास्ता प्राप्त होगा और उस रास्ते से चल करके ही तुम अपने जीवन में निरंतर की खुशहाली को प्राप्त कर सकोगे। नहीं तो ये मन इंद्रियों का जो प्रबल तूफान है, ये तूफान बड़े-बड़े ज्ञानियों को भी रगड़ करके रख देता है। कोई ना कहे कि मैं इतना बड़ा विद्वान हूं, मैं इतना पढ़ा लिखा हूं, मैं इतने दिन का साधक हूं, मैं इतना ज्ञानी हूं। ये ज्ञानियों ने ही तो बड़ी हलचल मचा रखी है, <coughs> अज्ञान की हलचल। ज्ञान और भक्ति दो साधन है कल्याण पथ पर आगे बढ़ने के लिए और पूर्ण दशा को प्राप्त करने के लिए ही ये दोनों चीजें हैं। लेकिन इन्हीं का दुरुपयोग नरक में डूबने के लिए भी पर्याप्त है। कैसे है? एक तरफ भक्ति को कहा गया है कि मुक्ति कारण सामग्रणाम भक्तिरेव गरीयसी, मुक्ति प्राप्त करने के लिए भक्ति प्रथम आधार है और सबसे मुख्य आधार है। लेकिन ये भक्ति ही भक्ति के नाम पर कहाँ कहाँ पूज करके, जड़ उपासना करके और लोग भटक गए।
और जहाँ जड़ में, पत्थर में, मिट्टी में और लकड़ी में, लोहा में, नदी में, पानी में, आकाश में, पाताल में, कहाँ कहाँ सर पटक पटक करके हम भक्ति को नष्ट करते रहे। और भक्ति के नाम पर केवल दिखावा, आडंबर, और जहाँ पर सच्चे देवी देवता हैं वो नर नारी प्राणी उनकी दुख तकलीफ का कारण बनते रहे, उनको सताते रहे। तो ये भक्ति का दुरुपयोग हुआ कि नहीं? और दूसरी तरफ ज्ञान का दुरुपयोग, ये ज्ञानियों ने कहा कि ज्ञान की उस ऊंचाई पर पहुंच जाने के बाद उस ज्ञानी की इंद्रियां कुछ भी करती रहें, उसके जीवन में कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। हम ज्ञानी हैं, हम अपनी आत्मा में लीन हैं, हम ब्रह्म में लीन हैं। और ये ज्ञान का महादुरुपयोग करके भ्रष्टता का कारण बने और समाज में बहुत बड़ा विनाश का तांडव फैलाए। इसलिए ये ज्ञान और भक्ति दोनों जैसे कल्याण के साधन है, वैसे ही विनाश के भी साधन है। इसलिए सदगुरु कहते हैं कि तुम्हें मैं वो विवेक दृष्टि दूंगा जिससे जीवन तुम्हारा कल्याण की पथ पर चल करके पूर्ण साफ तुम्हें मुक्ति दिखाई दे। तो साधु संत ते जना जिन मानल वचन हमार, सच्चा साधु वही है जो ऐसे विवेक साधना और ज्ञान संपन्न भक्ति संपन्न सदगुरु कबीर की बातों को मानता है। आदि अंत उत्पत्ति प्रलय देखो दृष्टि पसार। जब तुम सदगुरु के उपदेश को ग्रहण कर लोगे तब तुम्हारी ढपी दृष्टि खुल जाएगी। तुम अपनी विवेक दृष्टि से जन्म मरण के रहस्य को, संसार की वास्तविकता को, उत्पत्ति और प्रलय को, अर्थात यहाँ की परिवर्तनशीलता को देख सकोगे। कैसा है संसार? जैसे समुद्र में निरंतर उत्ताल तरंगे उठ रही हैं और उसमें पड़ा हुआ कोई व्यक्ति, पशु, जहाज, अगर वो कुशल नहीं है, तैरने में सावधान नहीं है, तो डूब करके नष्ट हो जाता है। ऐसे ही ये संसार है। संसार में अगर जीने की कला नहीं है, तैरने की कला नहीं है, और श्रद्धा भक्ति नहीं है, विवेक विचार नहीं है, संयम और साधना नहीं है, निर्मोहता अनासक्ति नहीं है, तो क्या दशा होनी है? इस मनुष्य से बढ़ करके और भी कोई विपत में जा सकता है प्राणी? मोह आसक्ति में पड़ करके क्या क्या कुकर्म नहीं करते लोग, और ज्ञान की ऊंचाई में चढ़ करके क्या क्या लोगों ने नहीं किया। परम स्थिति दिव्य रहनी में पहुंच करके, चाहे बुद्ध महावीर हो, चाहे कबीर दयानंद विवेकानंद हो, और चाहे कपिल कणाद जैमिनि बादरायण हो, और चाहे सदगुरु विशाल देव, अभिलाष देव, पूरण देव, काशी देव आदि हमारे पारखी संत हों, इसलिए ये काम मानव जीवन में ही संभव है। और सदगुरु कबीर ये गुरु के दशा को बताते हैं यहाँ पर, शिष्य के जीवन में कैसे उसका लाभ होता है। और Guru Purnima पर गुरु के उपकारों को ही याद करके समस्त भक्त और संत किसी भी मत पंथ के हों, Guru Purnima पर अपने गुरु की पूजा करते हैं। और ये उपासना करने का फल ये है कि आज से, मतलब Guru Purnima के दिन से सभी संत पहले तो भ्रमण में रहते हैं और चारों तरफ देश में जहाँ तहाँ भक्तों में भ्रमण करते हुए शिक्षा उपदेश करते रहे, लेकिन Guru Purnima के दिन इकट्ठे होकर गुरु की पूजा किए और फिर चार महीना वर्षावास करते हैं गुरु के संरक्षण में रह करके, और फिर गुरु के विचार, उपदेश, श्रद्धा, भक्ति का पूरा लाभ लेते हैं। तो इस प्रकार से ये Guru Purnima का मतलब हुआ। और उसी उपलक्ष्य में आज हम सदगुरु कबीर देव जी के रमैनी प्रकरण के अट्ठावनवीं रमैनी पर चर्चाएं किए कि एक गुरु का शिष्य के जीवन में क्या उपकार होता है, और उन सारी बातों को सदगुरु ने अपनी इस रमैनी में बहुत स्पष्ट ढंग से व्यक्त किया है कि गुरु का जीवन एक माँ के जीवन की तरह होता है, जो प्यार, स्नेह, सरलता से भरा हुआ और शिष्य के कल्याण के लिए माँ की तरह सरल चित्त और उसके हर प्रकार के दोष दुर्गुणों को लखाते हुए, बताते हुए और उसके कल्याण का रास्ता दिखाते हैं। क्योंकि शिष्य भी एक देवता है, वह भी साधना, जिज्ञासा, मुमुक्षा से भरा हुआ और गुरु को समर्पित होकर के आजीवन उनकी शरण में रहने के लिए आया है, तो सामान्य नहीं है। भले वो स्वरूप स्थिति की ऊंचाई पर नहीं पहुंचा है, लेकिन वह भी देवता है। और सदगुरु उसे कहते हैं, तो कह राज देव हो देवा, हे देव, हे पुत्र, हे शिष्य, मैं तुम्हें राज देने के लिए आमंत्रित कर रहा हूं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पद है और इस पद को सभी साधकों को खूब मनन करना चाहिए और गुरु शिष्य दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो इस बात को हम लोग पुनः पुनः मनन करें और अपने जीवन में इसका आचरण करें। बस अपनी बातें यहीं पर समाप्त करते हैं। की जय।